नमस्ते दोस्तों। दोस्तों क्या आपको पता है कि डॉक्टर बच्चों को ओआरएस पीने की सलाह क्यों देते हैं? जब किसी की बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, dehydration हो जाता है, तो डॉक्टर ओआरएस पीने के लिए एक पाउच देते हैं, पानी में मिलाकर उसको पीने के लिए देते हैं। तो आप देखिए, बाज़ार में अगर आपको ओआरएस पाउडर नहीं मिल रहा है तो आप घर पर ही ओआरएस पाउडर बना सकते हैं। आपको करना क्या है, साफ पानी लेना है, उसमें नमक ऐड करना है और एक चम्मच चीनी ऐड करनी है और उसको चम्मच से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ऐसा करने से आपका होममेड ओआरएस बनके तैयार हो जाएगा और आप उसको बच्चों को, किसी को भी पिला सकते हैं। छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, उनमें देखिए उल्टी दस्त की प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप ओआरएस का घोल घर पर ही बनाकर पिला सकते हैं। तो आपको देखिए एक गिलास पानी चाहिएगा, एक चम्मच चीनी और थोड़ा सा नमक, तो उससे बन जाएगा ओआरएस का ड्रिंक और उसको कोई भी पी सकता है। हर उम्र का व्यक्ति उस ओआरएस को पी सकता है। डब्ल्यू एच ओ का भी मानना है कि होममेड घर पर बना हुआ ये ओआरएस का घोल शरीर में हो रहे निर्जलीकरण और dehydration को दूर करता है। तो dehydration और निर्जलीकरण को दूर करने के लिए आपको ओआरएस पाउडर नहीं मिल रहा है तो आप घर पर बना सकते हैं। दोस्तों निर्जलीकरण क्यों हो जाता है? बॉडी में dehydration जब होता है, जब ज़्यादा मात्रा में उल्टियाँ हो जाती हैं या फिर बहुत ज़्यादा कठिन एक्सरसाइज कर लेते हैं, जिम कर लेते हैं, बहुत पसीना बहा लेते हैं, या फिर dehydration होने का एक कारण ये है कि बाहर आप कहीं गए हैं, गर्मियों का मौसम है, लू चल रही है, आपको पसीना आ रहा है, आप उतनी मात्रा में पानी नहीं पी रहे हैं जितनी आपकी ज़रूरत है, उससे अधिक मात्रा में पसीने के द्वारा पानी बॉडी से बाहर निकल रहा है, तो बॉडी के अंदर पानी की कमी हो जाती है और dehydration हो जाता है। तो दोस्तों ऐसा ओआरएस का घोल केमिस्ट पर मिल जाता है, दस रुपये का, बीस रुपये का इलेक्ट्रोलाइट पाउडर भी मिल जाता है, ओआरएस भी मिल जाता है आपको, और नहीं है तो घर पर आप बना सकते हैं। तो चीनी और नमक और पानी से ओआरएस का घोल आप बना सकते हैं और शरीर के निर्जलीकरण को, dehydration को दूर कर सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ और है, प्रेगनेंसी में जब महिला को उल्टियाँ हो जाती हैं तो प्रेगनेंसी के दौरान भी बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, और प्रेगनेंसी के दौरान अगर महिला के बॉडी में पानी की कमी हो गई है तो वह महिला के लिए और उसके गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए भी खतरनाक है, तो वह भी ओआरएस का घोल पी सकती हैं।